हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Mi11X में और Mi Redmi Note 10 Pro Max में और देखते हैं बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात की जाए डिस्प्ले से, दोनों की सेम है six point sixty seven inch की। दोनों फ़ोन का रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और Mi11X में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, नोट टेन प्रो मैक्स में है सुपर एमोलेड डिस्प्ले और दोनों ही फ़ोन में आपको पंच होल डिस्प्ले मिलती है और दोनों में ही आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। बात की जाए हार्डवेयर की तो Mi11X का है स्नैपड्रैगन का 870 का, सीपीयू है three point two gigahertz octa core का और सेवन एनोमीटर्स का फिनफैट, जीपीयू है 650 का और नोट टेन प्रो का है स्नैपड्रैगन का सात सौ बत्तीस जी का, सीपीयू है two point two gigahertz octa core का और एट नैनोमीटर्स का फिनफैट और प्रोसेस के मामले में Mi11X best हैं। बात की जाए बैक कैमरे की तो Mi11X का है ट्रिपल, जो मेन है फोर्टी एट पिक्सल का, फिर एट का, फिर पाँच का। नोट टेन प्रो मैक्स का है क्वाड में, जो मेन कैमरा एक सौ आठ पिक्सल का। और बात की जाए फ्रंट कैमरे की तो Mi11X का है ट्वेंटी का और नोट टेन प्रो मैक्स का है सोलह का। और बात की जाए बैटरी की तो Mi11X में है चार हज़ार पाँच सौ बीस एम एच की, नोट टेन प्रो मैक्स में है पाँच हज़ार बीस एम एच की और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। दोनों फ़ोन में चार्जर सेम है तैंतीस वाट का, दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है, दोनों में ही आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। और आपको Mi11X में डुअल सिम मिलती है, नोट टेन प्रो मैक्स में आपको ट्रिपल सिम मिलती है। दोनों की वारंटी है एक साल की। और बात करते हैं रैम की तो दोनों में सेम है, छः जी बी और आठ जी बी की मिल जाती हैं। बात की जाए मेमोरी की, Mi11X में एक सौ अट्ठाईस जी बी की और दोनों ही फ़ोन में आपको एंड्रॉइड इलेवन मिलता है। बात की जाए प्राइस की तो Mi11X का स्टार्टिंग है उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, नोट टेन प्रो मैक्स का स्टार्टिंग है अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई फ़ोन लेना है, अगर आपको कम प्राइस में फ़ोन लेना है तो आप Mi Redmi Note ten Pro Max के साथ जा सकते हो। अगर आपके पास है तीस हज़ार रुपये तो आप Mi11X के साथ भी जा सकते हो।